आजकल की हालत तो छमिया वाली हो गई है पत्रकारों की, लेकिन मैं टमटमिया सुन के चौंक गया। पर हरि भाई ने बताया कि टमटमिया का बात वही है जो छोटे मोटे पत्रकार हैं और अपने मिशन पे टिके रहते हैं। तो मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि टमटमिया खुद को कहने में। लोकतंत्र की बात करती है भारतीय जनता पार्टी। एक साल से प्रवक्ताओं को भेजना मेरे कार्यक्रम में बंद कर दिया है। मैं हमेशा कहता हूं कि ये मुझसे क्यों डरते हैं। मेरे पास ना तो जीवन का सत्य है अंतिम, ना ही इस सरकार का अंतिम सत्य है। मैं तो यात्री हूं, मुझसे क्यों डरते हैं आप? आप दिवाली होली मनाते हैं, पूरे दिल्ली के पत्रकारों को बुलाते हैं, मैं ही छूट जाता हूं। इतने शक्की हम लोग हो जाएंगे एक दूसरे से करना तो हासिल क्या हो गया? इतना शक्की, इतना नफरत, इसकी जरूरत नहीं है। थोड़ा मुस्कुराइए भी। मैं आसपास के अपने पत्रकार मित्रों को देखता हूं, मुस्कुराते तक नहीं है। भाई समर्थक ही हुए हो, नेता थोड़ी हो गए हो। तुमको जनता ने वोट दिया है, क्यों मर रहे हो अपने आप को? हंस के भी, हाय हेलो करके भी समर्थक हुआ जा सकता है कि नहीं हुआ जा सकता है? तो जो जिसके पास सत्ता नहीं है उसकी तलखी तो मैं समझ सकता हूं, जिसकी है वो क्यों तलख बैठा हुआ है, वो क्यों नहीं मुस्कुरा रहा है? अब तो जागिए, इस हिंसा से हमको क्या हासिल है? क्यों सत्ता में बैठे हुए राजनीतिक दलों के प्रवक्ताओं की भाषा में इतनी तलखी है, इतना झूठ, इतना सारा चीज क्यों है भाई? थोड़ा हंसा भी कीजिए, दिवाली होली में बुलाया भी कीजिए। ये और बात है, मैं गया नहीं उनसे कहने के लिए कि आप क्यों नहीं मुझे बुलाते हैं। मैं उनसे ये भी नहीं कहने गया कि आप मेरे कार्यक्रम में अब क्यों नहीं आते हैं। मैं उनकी भावना का सम्मान करता हूं। मैं भी एक लीला देख रहा हूं कि जिस वक्त आप अपने आप को सर्वशक्तिशाली होने के क्षण में महसूस कर रहे हैं, उसी वक्त में एक मामूली पत्रकार से आप डरे हुए हैं।